मल्टीबैगर स्टॉक्स सोलह हजार के निवेश पर फटाफट बना दिया करोड़पति, डिविडेंड में भी शानदार है इस शेयर का record. Multibagger stocks stock market में निवेश कर सिर्फ शेयरों की तेजी से ही नहीं बल्कि डिविडेंड से भी अच्छा मुनाफा बनाया जा सकता है। इसी प्रकार का रियल एस्टेट का एक शेयर ऐसा है जिसने महज सोलह हजार रुपए के निवेश पर निवेशकों को फटाफट करोड़पति बना दिया है। वहीं दूसरी तरफ डिविडेंड के मामले में भी शानदार रिकॉर्ड है और अब यह फिर डिविडेंड बांटने वाली है, जिसका रिकॉर्ड डेट एक सितंबर है। मल्टीबैगर स्टॉक्स रियल एस्टेट की दिग्गज Gujarati company Ganesh housing corporation ganesh housing corporation के शेयर आज कमजोर हुए हैं, लेकिन इस वित्त वर्ष में अब तक करीब तैंतीस फीसदी उछले हैं। वहीं लॉन्ग टर्म में तो इसने कमाल कर दिया और महज सोलह हजार रुपए के निवेश पर ही फटाफट करोड़पति बना दिया है। सिर्फ शेयरों की तेजी से ही नहीं बल्कि डिविडेंड से भी निवेशकों को इसने कमाई कराई है। दो शून्य शून्य चार शून्य पाँच के बाद से अब तक सिर्फ चार वित्त वर्षों में एफ वाई उन्नीस, एफ वाई बीस, एफ वाई इक्कीस और एफ वाई बाईस में डिविडेंड नहीं बांटा और हर वित्त वर्ष के लिए इसने डिविडेंड दिया है। इस बार कंपनी ने वित्त वर्ष 2022 से 23 के लिए दो दशमलव चार शून्य रुपये के डिविडेंड का ऐलान किया है और इसकी रिकॉर्ड डेट एक सितंबर 2023 है। कंपनी ने यह जानकारी 9 मई को एक्सचेंज फाइलिंग में दी। शेयरों की बात करें तो आज यह बीएसई पर एक दशमलव सात शून्य फीसदी की गिरावट के साथ तीन सौ पचपन दशमलव छह पाँच रुपये ganesh housing share price पर बंद हुआ है। सोलह हजार के निवेश पर ही बना दिया करोड़पति। गणेश हाउसिंग के शेयर 23 अगस्त 2002 को महज छप्पन पैसे में मिल रहे थे। अब यह तिरसठ हजार चार सौ नौ फीसदी ऊपर तीन सौ पचपन दशमलव छह पाँच रुपये में मिल रहा है, यानी कि 21 साल में इसने निवेशकों का पैसा 635 गुना बढ़ाया है और महज सोलह हजार रुपये के निवेश पर करोड़पति बना दिया। ऐसा नहीं है कि इसने लॉन्ग टर्म में ही अच्छा रिटर्न दिया, बल्कि कम टाइम फ्रेम में भी इसने अच्छी कमाई कराई है। पिछले साल 21 जून 2022 को यह एक साल के निचले स्तर दो सौ अट्ठाईस दशमलव छह शून्य रुपये पर था। इसके बाद महज तीन महीने में यह 12 सितंबर 2022 को बावन हफ्ते के हाई लेवल 406 रुपये पर पहुंच गया। हालांकि शेयरों की यह तेजी यहीं थम गई और अब इस लेवल से यह करीब बारह फीसदी डिस्काउंट पर है। गणेश हाउसिंग के बारे में डिटेल्स। गणेश हाउसिंग गुजरात की दिग्गज रियल एस्टेट कंपनियों में शुमार है। इसके कारोबार की शुरुआत 1965 में हुई थी। कंपनी की साइट पर मौजूद डिटेल्स के मुताबिक यह उन्नीस सौ इक्यानवे में मार्केट में लिस्ट हुई थी और उसके बाद से इसने 2.2 crore square feet real estate space को डेवलप करके बेचा है, जबकि 3.5 करोड़ स्क्वायर फीट पर अभी काम चल रहा है।
कंपनी के कारोबारी सेहत की बात करें तो जनवरी मार्च 2023 में तिमाही आधार पर इसका शुद्ध मुनाफा छह दशमलव आठ एक करोड़ रुपए से बढ़कर उनासी दशमलव छह चार करोड़ रुपए और समान अवधि में रेवेन्यू सत्रह दशमलव छह दो करोड़ रुपए से उछलकर एक सौ निन्यानवे दशमलव तीन एक करोड़ रुपए पर पहुंच गया।